प्रणाम भोजपुरिया जहान, प्लैनेट भोजपुरी में राउर स्वागतबा, भोजपुरी दुनिया से जुडल सब खबर सबसे पहले पावे खातिर, चैनल के सब्सक्राइब करी जा और घंटी के बटन दबाई जा लोग भारत सरकार के केंद्रिय सिंसर बोर्ड ने ये अनुमती दी है, कि आप अपने 12 साल से कम उमर के बच्चों को भी बॉर्डर फिल्म दिखा सकते हैं, जो दी है, आज तक सिर्फ भोजपुरी सिनेमा पे आरोप लगाया जाता रहा है, कि यहां अशलील फिल्में बनती है, दो बड़े कलाकार है, सब लोगों ने साथ निभाया है, योगदान दिया है, और आज फिल्म पूरे भारत में रिलीज होई है, हर जगा लोग इसको बहुती सरानी तरीके से देख रहे हैं, और सब लोग तारीफ कर रहे हैं, तो हम छपरा की जंता से भी ये निवेदन करते है कि हम लोगों ने प्रयास किया है, कि एक साब सुतरी परिवारी फिल्म बनाएं, और कल एद है, कल आप अपने पूरे परिवार के साथ, अपने बच्चों के साथ, बॉडर को देखिए, और हमारे इस प्रयास को बताईए, कैसा रहा, और भारत माता की जैकारा का नारा लग आपके मौरिसस में, फीजी में, वहाँ भी, इंडिया के बाद अब वहाँ भी रिलीज होने जारी पहली ऐसी भोजपूरी बेल्ट के हो, कोई छपरा से है, कोई बलिया से है, कोई आरा से है, कोई पटना से है, कोई सिता मडी से है, कोई आजमगड से है, कोई बनारस से है, हमने कोई बेल्ट छोड़ा नहीं हर जगह से हम और परवेस गाजीपूर से हैं और अब मैं चाहूंगा मेरे छोटे भाई हैं यह कहने को छोटे हैं पर यह काम बहुत बड़े-बड़े करते हैं क्योंकि इस बॉडर फिल्म को साइद मुझे बनाना होता तो मैं हिंमत नहीं ज प्रवेश लाज जी हमारे मेडिया कर्मी भाई हमारे सबसे बहले कहना चाहूंगा जैसा की बताया कि अगर मैं भी अगर एक नॉर्मल आदमी होता है सायद यह बीड़ा नहीं उठाता और अच्छा लगाव रहा है आज भी है और इसलिए सायद रपाया और इस फिर्म को आ पूरा सार क्या है हमने सिर्फ इसके उपर फिल्म बनाई है हम अपने पड़ोसी देश को इस फिल्म में यह बताए है कि आप वोडर के नियमों का बार बार उलंगन करते हो इंडियन आर्मी ने एक बार उलंगन कर दिया तो कहीं दुनिया के नक्से में नजर नहीं आओ हमें सिर्फ एक बार उलंगन करना पड़ा तो भाई खतम हो जाओगे इसलिए यह बार बार नियमों का उलंगन करना छोड़ दो हमने बस इसी पिल्म पने प्लानेट भजपुरी